चलिए, तो हम लोगों ने एक यूपीएससी यानी कि आईएएस या फिर सिविल सर्विसेज का पैटर्न देख लिया था पहले लेक्चर में। दूसरे में हम लोगों ने देखा था कि जो आपका प्रीलिम्स होता है उसमें किस टॉपिक से कितने क्वेश्चंस पूछे जाते हैं, क्या syllabus है इसका और किस तरह का कट ऑफ जाता है, सभी बात कर चुके थे हम लोग। ये आप, आप आता है तीसरा क्लास है, तीसरी क्लास। इसमें हम लोग मुख्य परीक्षा के बारे में जानेंगे। किसके? मुख्य परीक्षा के बारे में जानेंगे, यानी कि ये दूसरा पड़ाव है आपका। याद रखिए जो प्रीलिम्स होता है इसके नंबर नहीं जुड़ते हैं, ठीक है, ये केवल आपका पड़ाव है। जैसे आप जानते हैं कि लाखों विद्यार्थी बैठते हैं पेपर में, तो आप सोचिए अगर लाखों ही mains में डायरेक्ट बैठने लगे तो सरकार का जो भी धन होगा ये ज़्यादा खर्च होगा। इसलिए वही व्यक्ति mains में पहुँचे हैं जो मन से लगे हुए हैं, जो पढ़ते हैं। तो इसीलिए एक आपका प्रीलिम्स रख दिया गया है कि यहाँ छटनी हो जाए छात्रों की, समझ रहे हैं। और आप जानते हैं कि पंद्रह से सोलह हज़ार करीब आपकी मुख्य परीक्षा में लोग बैठ पाते हैं, और आप प्री की बात करें तो लाखों लोग बैठते हैं इसमें। तो इसीलिए आपका प्रीलिम्स रखा गया है। उसी के आधार पर फर्स्ट पेपर के आधार पर उसमें मेरिट लिस्ट बन जाती है, उसके बाद आप मुख्य परीक्षा में पहुंच पाते हैं। मुख्य परीक्षा के आपके जो अंक होते हैं उन्हीं के आधार पर आपकी फाइनल मेरिट लिस्ट में आपको जगह मिलती है, मुख्य परीक्षा और प्लस इंटरव्यू, ठीक है। तो इसमें हम लोग केवल syllabus की बात कर लेते हैं और बाकी पेपर फर्स्ट पेपर सेकंड निबंध एक एक टॉपिक लेकर हम लोग आगे विस्तार से बात करेंगे। जैसे निबंध के बारे में वैसे भी हम लोग पैटर्न में, जब हम लोगों ने पैटर्न देखा था यूपीएससी का तब बात कर चुके थे। ये आपका दो सौ पचास अंक का होता है। कितने? दो सौ पचास अंक का होता है। दो सौ पचास अंक का होता है। इसमें क्या होता है कि इसमें उम्मीदवार को एक दिए गए विषय पर किसी पर निबंध लिखना होता है और दो खंडों में आता है, खंड ए और खंड बी। तो इनमें से एक एक चयन करना होता है। चार उसमें टॉपिक दिए होंगे, चार इसमें दिए होंगे, उसमें से एक एक टॉपिक पर आपको लिखना होगा। और ये आपका दो सौ अंक का होता है टोटल। कितना? दो सौ पचास अंक का होता है। और आपका जो भी प्रभाव रहता है आप देखते हैं कि निबंध लिख देंगे आप लोग। याद रखिए निबंध में क्या रहता है कि लोग इसे बहुत छोटे में लेते हैं। क्या करते हैं? बहुत छोटे में लेते हैं, क्योंकि ये आपका mains में स्कोर बनाने का अच्छा माध्यम है निबंध ऐसे। तो इसमें आपको बड़े आसान तरीके से नहीं लेना है, छोटे में नहीं लेना है, आपको पढ़ते रहना है। इसके लिए भी अच्छे टॉपिक आप न्यूज़पेपर पढ़ेंगे, एडिटोरियल पढ़ते रहते हैं तो उसमें आपका एक बेस बनता रहता है निबंध के लिए भी, ठीक है। फिर आपका दूसरा प्रश्न पत्र है, इसमें सामान्य अध्ययन फर्स्ट इसे कहते हैं आप लोग, भारतीय विरासत संस्कृति विश्व का इतिहास, भूगोल और समाज, ये सभी टॉपिक इसमें फिर सामान्य अध्ययन पेपर फर्स्ट में शामिल हैं। ये भी आपका 250 अंक का होता है। फिर पेपर थ्री की बात करें तो सामान्य अध्ययन थर्ड, सामान्य अध्ययन सेकंड, सॉरी पेपर थ्री, इसमें शासन व्यवस्था, संविधान, राज्य व्यवस्था, सामाजिक न्याय और अंतर्राष्ट्रीय संबंध रहते हैं। ये भी आपका 250 अंक का ही रहता है। कितना? 250 अंक का ही रहता है। और फिर उसके बाद आपका पेपर अगर थर्ड फोर की बात करें और सामान्य अध्ययन थर्ड, तो इसमें प्रौद्योगिकी, आर्थिक विकास, जैव विविधता, पर्यावरण सुरक्षा, आपदा प्रबंधन, 250 अंक का ये भी रहता है। प्रश्न पत्र फाइव यानी कि सामान्य अध्ययन फोर पेपर, तो इसमें नीति शास्त्र, सत्यनिष्ठा और अभिव्यक्ति, ये भी आपका 250 अंक का ही रहता है। फिर आता है आपका पेपर सिक्स, ये वैकल्पिक विषय पेपर फर्स्ट इसमें शामिल है, ये आपका 250 अंक का रहेगा। प्रश्न पत्र सेकंड, वैकल्पिक विषय प्रश्न पत्र सेकंड, ये आपका 250 अंक का रहेगा। यहाँ याद रखिए एक ही सब्जेक्ट रहेगा, आप हिस्ट्री लेते हैं तो हिस्ट्री के ही दोनों पेपर होंगे, ऐसा नहीं कि हिस्ट्री ले ली और ज्योग्राफी, दो नहीं, एक ही केवल इसमें शामिल किया जाता है। फिर आप देखते हैं कि अंग्रेजी अनिवार्य है, क्वालिफाइंग पेपर रहता है, इसमें आप देखते हैं 300 अंक का रहता है। इसके नंबर आपकी फाइनल लिस्ट में नहीं जुड़ते हैं, याद रखिए, लेकिन पास होना आपके लिए ज़रूरी रहता है इसमें, ठीक है। क्या होता है, पास होना यानी कि 25% नंबर लाना इसमें ज़रूरी होता है, ठीक है, दोनों पेपरों में। जो खा पेपर है क्वालिफाइंग सेकंड, ये हिंदी या फिर संविधान की आठवीं सूची में जो 22 आपकी भाषाएं सम्मिलित हैं, किसी भी भाषा में आप लोग दे सकते हैं इसे सेकंड वाली खा पेपर को, ठीक है। ये भी आपका 300 नंबर का रहता है, ये इसमें भी 25% नंबर आपको कम से कम चाहिए होते हैं पास होने के लिए, ठीक है। 25% आ गए तो सही, और आपकी इससे ज़्यादा चाहे 300 में 300 पर आ जाए, 300 में 300 नंबर आ जाए, तब भी आप क्वालिफाइंग ही रहेंगे, कोई आपका ज़्यादा महत्व नहीं मिलेगा इसका। तो इसे पास करने के लिए रखा गया। इस तरह से आपके लिखित परीक्षा में 1750 अंक हो जाते हैं, इन्हें हटाकर दोनों को, ठीक है, याद रखिए। और व्यक्तिगत परीक्षण यानी कि इंटरव्यू आपका 275 अंक का रहता है। इस तरह से आपके कितने हो जाएंगे, 2025 अंक, टोटल 2025 अंक। और इसी के आधार पर आपका मेरिट लिस्ट फाइनल बनेगी, जिससे आपको सिलेक्शन होगा, ठीक है, इन्हीं नंबरों पर। तो अब हम लोग विस्तार से थोड़ा सामान्य अध्ययन पेपर फर्स्ट के बारे में जान लेते हैं। निबंध कैसे लिखना है, निबंध का क्या syllabus, इसके बारे में आप ज़्यादा नहीं, syllabus के बारे में, निबंध के बारे में ज़्यादा कुछ नहीं मिलेगा आपको। जब भी कोई टॉपिक चर्चा में रहता है, महिलाओं की स्थिति, फिर आप पर्यावरण देख सकते हैं या फिर संस्कृति के बारे में, इस तरह के आपके जो भी टॉपिक उस साल में चर्चा में रहते हैं उन्हीं से अधिकतर क्वेश्चंस आपके बनने की संभावना होती है। तो उसका कोई syllabus नहीं है कि इतना टॉपिक पढ़ लीजिए इससे आ जाएगा, ऐसा नहीं है, ठीक है। लेकिन उसके बारे में कैसे लिखना है, क्या करना है, इसके बारे में हम लोग विस्तार से जब बात करेंगे पेपर, पेपर वन, पेपर टू, तो उसमें हम लोग बात कर लेंगे, निबंध पर भी एक क्लास आपकी हो जाएगी, ठीक है। तो इसमें सामान्य अध्ययन की अगर पेपर फर्स्ट की बात करें हम लोग, तो इसमें भारतीय विरासत और संस्कृति कह सकते हैं, इंडियन हेरिटेज एंड कल्चर, विश्व का इतिहास, भूगोल और समाज, ये आपका इंग्लिश में दिया गया है यहाँ, आप लोग अगर इंग्लिश मीडियम के हैं तो देख सकते हैं। फिर दूसरा टॉपिक रहेगा आपका भारतीय संस्कृति में प्राचीन काल से आधुनिक काल तक की कला के रूप में साहित्य और वास्तु, वास्तुकला के मुख्य पहलू शामिल होंगे इसमें। फिर आपकी आठवीं सदी के लगभग मध्य से लेकर वर्तमान समय तक आधुनिक भारत इतिहास, महत्वपूर्ण घटनाएँ, व्यक्तित्व और मुद्दे। फिर आपका स्वतंत्रता संग्राम, इसके विभिन्न चरण और देश के विभिन्न भागों में इसमें अपना योगदान देने वाले महत्वपूर्ण व्यक्तित्व, उनका योगदान, स्वतंत्रता के पश्चात देश के अंदर एकीकरण, पुनर्गठन, विश्व के इतिहास में अठारहवीं सदी की घटनाएँ, औद्योगिक क्रांति, विश्व युद्ध, राष्ट्रीय सीमाओं, सीमाओं का पुनर्सीमांकन, उपनिवेशवाद, उपनिवेशवाद की समाप्ति, राजनीतिक दर्शनशास्त्र जैसे साम्यवाद, पूंजीवाद, समाजवाद आदि उनके रूप और समाज पर उनका प्रभाव शामिल रहेगा। भारतीय समाज की मुख्य विशेषताएं, भारत की विविधता। फिर आप देखेंगे कि महिलाओं की, इसमें पूछा गया आगे, महिलाओं की भूमिका और महिला संगठन, जनसंख्या एवं समृद्ध मुद्दे, गरीबी और विकासात्मक मुद्दे, शहरीकरण, उनकी समस्याएँ, उनके उपचार समाधान। फिर आपका भारत का समाज का, भारतीय समाज का भूमंडलीकरण पर का प्रभाव, सामाजिक सशक्तिकरण, संप्रदायवाद, क्षेत्रवाद और धर्मनिरपेक्षता। फिर आपके विश्व के भौतिक, विश्व के भौतिक भूगोल की भौतिक भूगोल की मुख्य विशेषताएं, विश्व भर के मुख्य प्राकृतिक संसाधनों का वितरण, दक्षिण एशिया और भारतीय उपमहाद्वीप को शामिल करते हुए विश्व भारत सहित इसे भारत को भी शामिल किए करेंगे कि विभिन्न भागों में प्राथमिक, द्वितीयक और तृतीयक क्षेत्रों के उद्योगों की स्थापना करने के लिए जिम्मेदार कारक। फिर आपका भूकंप, सुनामी, ज्वालामुखी, हलचल, चक्रवात आदि जैसी घटनाएँ। महत्वपूर्ण भू भौतिकी घटनाएँ, बहुत भौगोलिक विशेषताएँ, उनके स्थान अति महत्वपूर्ण भौगोलिक विशेषताएँ, जल स्रोत, हिमावरण सहित वनस्पति एवं प्राणी जगत परिवर्तन और इस प्रकार के परिवर्तन, परिवर्तनों को इसमें के प्रभाव को शामिल किया जाता है। ये आपका पेपर जो सामान्य अध्ययन का पेपर फर्स्ट है, इसका syllabus है। इतने टॉपिक इससे मिलते जुलते रहेंगे। एक बात हमेशा याद रखिए, आप syllabus को, फिर चाहे आपका प्रीलिम्स हो या mains हो, इन्हें रट लीजिए। किसी भी तरह से आपको याद होना चाहिए कि कौन सा, जब आप कोई टॉपिक पढ़ते हैं न्यूज़पेपरों में कहीं आता है तो आपको मालूम चल जाना चाहिए कि किस पेपर से मिलता जुलता है, यानी कि किस पेपर में से क्वेश्चंस पूछे जा सकते हैं। तो आपको इतना तो अनुभव हो जाना चाहिए। और एक बात यहाँ बोलूँगा कि आप देख रहे होंगे, भारतीय विरासत और संस्कृति, विश्व का इतिहास, भूगोल और समाज। आप समझ रहे हैं यहाँ भारत का इतिहास भी इसमें शामिल है आपका। देखिए यहाँ भारत का इतिहास भी शामिल है। तो आपसे इतना कहता हूँ कि प्रीलिम्स प्लस mains दोनों की तैयारी करेंगे तभी आपका सिलेक्शन होगा फाइनल। हो सकता है प्रीलिम्स आप निकाल दें, लेकिन आप सोचें कि mains निकल जाए तो नहीं निकलेगा। तो इसलिए आपको प्रीलिम्स को भी साथ में लेकर चलना है और mains को। प्रीलिम्स को आप लोग उस टाइम दो दो तीन महीने के पहले आप लोग जब पेपर आता है उस टाइम आप mains की तैयारी छोड़ दिया करिएगा, उस टाइम आप प्रीलिम्स में लग जाया करिएगा। और इसीलिए आपसे सोचिए कि आपको NCERT पढ़ने के लिए कहा जाता है। और याद रखिए, बिना NCERT पढ़े कुछ नहीं उखड़ेगा। अगर आप गलतफहमी पाल रखे हैं कि बिना NCERT पढ़े सिलेक्शन हो जाएगा, मुझे तो नहीं लगता है कि हो जाएगा। एक तरह से इनका NCERT का कोई विकल्प नहीं है दूसरा। इसलिए आप NCERT पढ़िए। जैसे पॉलिटी का है तो नौ दस इस तरह की आप पॉलिटी पढ़ सकते हैं, यानी कि आप NCERT की जो भी किताब है पॉलिटी से संबंधित उसे पढ़ सकते हैं। प्लस एम लक्ष्मीकांत हो गया, या स्पेशल जो भी आपको अच्छी बुक्स लगे उसे पढ़ सकते हैं। बस दो काफ़ी है मटेरियल। आप सोचें कि हज़ार कोचिंग से हज़ार नोट्स ले लें और हज़ार तरह की बुक्स ले लें, ये सही नहीं है। इतना पढ़िए काफ़ी रहता है। और आप देखेंगे कि कई टॉपिक ऐसे भी हैं जो प्रीलिम्स में भी हैं और mains में भी हैं। तो मुझे लगता है कि अगर mains को देखते हुए आप लोग तैयारी करेंगे तो आपका प्रीलिम्स अपने आप हो जाएगा। और अगर नहीं होता, देखिए कई बार आपने देखा है कि कई लोगों का प्रीलिम्स भी नहीं होता है, एक बार नहीं कई बार नहीं होता है। तो ये टेंशन मत लीजिए, लगे रहिए, आपको मिलेगी। हाँ? और याद रखिए अपनी तरफ से देते रहिए सौ परसेंट, जो मिले रिजल्ट जो रहे, कम से कम खुशी तो रहेगी अगर आपने सौ परसेंट उस काम में अपना पूरा मन दिया है, पूरा मेहनत की है। हो या ना हो सिलेक्शन, लेकिन आपके मन में एक संतुष्टि रहती है ज़िंदगी भर। वरना आज से दस साल बाद आप सोचेंगे कि शायद काश हम ये कर लिए होते। तो एक काश शब्द ज़िंदगी में नहीं रहना चाहिए, मुझे लगता है बहुत दुख देता है। ठीक है, फिर हम लोग दूसरे पेपर की अगर बात करें, सामान्य अध्ययन सेकंड, ये आपका सामान्य अध्ययन सेकंड का विस्तृत पाठ्यक्रम। और मैं कहता हूं कि देखिए इसमें जो भी टॉपिक आपके शामिल हैं इनका क्या करिए कि एक नोट्स बना लीजिए पूरा mains के लिए। आप फाइनल में जब जा रहे हैं कभी उस टाइम आप, मुझे लगता है कि उस टाइम आपको इतना टाइम नहीं मिलेगा कि एम लक्ष्मीकांत पूरी आप उठा के लग जाएं पढ़ने, या फिर NCERT पढ़ने पूरा लग जाए। तो उस समय के लिए पूरा इन सभी टॉपिक्स को सम्मिलित करके नोट्स हर पेपर से संबंधित बनाइए। पेपर फर्स्ट सामान्य अध्ययन का हो, फिर सामान्य अध्ययन का पेपर सेकंड हो, जो मेन मेन है उन्हीं को बनाइए आप, और शॉर्ट नोट्स बिल्कुल। अगर सामान्य अध्ययन पेपर सेकंड की बात अगर करें हम लोग syllabus की, तो इसमें आपको शासन व्यवस्था, संविधान, राज्य व्यवस्था, सामाजिक न्याय और अंतर्राष्ट्रीय संबंध। अब आप देख रहे होंगे कि शासन व्यवस्था, संविधान, राज्य व्यवस्था, ये सभी तो आपकी प्रीलिम्स में भी तो थे, और यहाँ अगर आप विस्तार से पढ़ लेते हैं तो प्रीलिम्स में भी आपका कवर हो जाएगा। इसमें आप देखेंगे कि भारतीय संविधान हो गया, ऐतिहासिक आधार, विकास विशेषताएं, संशोधन, महत्वपूर्ण प्रावधान, बुनियादी संरचना इसमें शामिल है। संघ राज्य राज्यों के कार्य, उत्तरदायित्व, संघीय ढांचे से संबंधित विषय, चुनौतियां, स्थानीय स्तर पर शक्तियां, वित्त का हस्तांतरण, उनकी चुनौतियां, स्थानीय स्तर का की शक्तियां यानी कि इसमें पंचायतें भी आपकी आ जाएंगी, ठीक है। फिर आप देखेंगे कि भारतीय संवैधानिक योजना की अन्य देशों के साथ तुलना भी बात करेंगे। संसद और राज्य विधायिका, इसमें आप देखेंगे संरचना, कार्य, कार्य संचालन, शक्तियां, विशेष अधिकार, इनसे उत्पन्न होने वाले मुद्दे भी देखेंगे, ठीक है। फिर आप देखेंगे कि कार्यपालिका, न्यायपालिका की संरचना, संगठन, कार्य और सरकार के मंत्रालय, विभाग, प्रभाव, प्रभावक समूह, औपचारिक अनौपचारिक संघ, शासन प्रणाली में उनकी भूमिका क्या है। फिर आपके विभिन्न घटकों के बीच शक्तियों का पृथक्करण, विवाद निवारण तंत्र और संस्थान संस्थान। जनप्रतिनिधित्व अधिनियम की कुछ महत्वपूर्ण विशेषताएं भी देख लेंगे। विभिन्न संवैधानिक पदों पर नियुक्ति और विभिन्न संवैधानिक निकायों की शक्तियों, कार्य, उत्तरदायित्व पर सांविधिक विनियामक और विभिन्न अर्धन्यायिक निकाय भी देखेंगे। सरकारी नीतियों नीतियों विभिन्न क्षेत्रों में विकास के लिए हस्तक्षेप, उनके अभिकल्पन तथा कार्यान्वयन के कारण उत्पन्न मुद्दे भी देखेंगे। फिर आपकी विकास प्रक्रिया, विकास उद्योग, गैर सरकारी संगठनों, स्वयं सहायता समूहों, विभिन्न समूहों, संघ, दानकर्ताओं, लोक लोकोपाप लोपकारी संस्थाएं, संस्थागत और अन्य पक्षों की भूमिका भी देखेंगे।
फिर आपकी केंद्र और राज्यों द्वारा जनसंख्या के अति संवेदनशील वर्गों के लिए कल्याणकारी योजनाएं, इन योजनाओं का कार्य निष्पादन इन अति संवेदनशील वर्गों की रक्षा एवं बेहतरी के लिए गठित तंत्र, विधि, संस्थान एवं निकाय। उसके बाद आप स्वास्थ्य, शिक्षा, मानव संसाधनों से संबंधित सामाजिक क्षेत्र, सेवाओं के विकास और प्रबंधन से संबंधित मुद्दे देखेंगे। फिर आपका रहेगा एक टॉपिक गरीब, गरीबी और भुखमरी से संबंधित मुद्दे भी रहेंगे इसमें, ठीक है। उसके बाद शासन व्यवस्था, पारदर्शिता, जवाबदेही के महत्वपूर्ण पक्ष, ई गवर्नेंस, अनुपयोग, मॉडल, सफलताएं, सीमाएं, संभावनाएं, नागरिक घोषणा पत्र, पारदर्शिता, जवाबदेही और संस्थागत एवं अन्य उपाय इसमें शामिल रहेंगे। फिर आप देखेंगे लोकतंत्र में सिविल सेवाओं की भूमिका, भारत एवं इसके पड़ोसी जो संबंध हैं देशों से उसके बारे में भी, द्विपक्षीय, क्षेत्रीय और वैश्विक समूहों और भारत से संबंधित और अथवा भारत के हितों को प्रभावित करने वाले समझौते भी देखेंगे। भारत के हितों, भारतीय डायस्पोरा पर विकसित तथा विकासशील देशों की नीतियों और राजनीति का, का प्रभाव भी देखेंगे। महत्वपूर्ण अंतर्राष्ट्रीय संस्थान, संस्थान और मंच, उनकी संरचना, अधिदेश। याद रखिए जो भी आपके राष्ट्रीय और अंतर्राष्ट्रीय संगठन हैं, इनकी पूरी श्रृंखला हम लोगों ने शुरू की थी। फिर चाहे डब्ल्यू एच ओ, फिर चाहे आपकी भारतीय जो संस्थान है, चाहे वित्त आयोग हो गया, चाहे आपका संघ लोक सेवा आयोग हो गया, इन सब के बारे में हम लोग एक विस्तार से पढ़ चुके हैं, आपका आईएएस को ध्यान में रखते हुए सिविल सर्विस को। तो महत्वपूर्ण संगठनों के नाम से आपकी प्लेलिस्ट सूची है, उसी में सभी संगठन डले हुए हैं। तो इस तरह से आपका पेपर जो सेकंड है सामान्य अध्ययन का कवर हो जाता है। इतना कहूँगा मैं कि आप syllabus प्लस कम से कम पाँच से छः साल लास्ट के पेपर आप लोग अपने पास रखिए और उन्हें देख लीजिए, एक से दो बार पढ़ लीजिए और अच्छे से मतलब आपको अंदाज़ा हो जाएगा कि किस टॉपिक से कितने क्वेश्चंस पूछे जा रहे हैं। और आप प्रीलिम्स में भी यही कर सकते हैं कि syllabus प्लस पाँच से छः साल क्वेश्चंस पेपर अपने पास रखिए और इन्हें एक से दो बार नहीं, जब भी टाइम आपको फ्री टाइम मिले पढ़ते रहिए, पढ़ते रहिए। और कोई भी परीक्षा, किसी भी दुनिया की कोई भी परीक्षा की तैयारी कर रहे हैं, उसका syllabus और ओल्ड क्वेश्चंस पेपर आपके हाथ में होना जरूरी है, तभी आप, मुझे लगता है कि बेहतर तैयारी कर पाएंगे। अब हम चलते हैं प्रश्न पत्र फोर की तरफ, यानी कि चार, और सामान्य अध्ययन पेपर थर्ड है। याद रखिए हम आगे चल के एक एक करके सभी पेपरों को देख लेंगे, हिंदी, फिर चाहे आपका क्वालिफाइंग इंग्लिश हो, निबंध हो, ऑप्शनल हो, इनको हम अलग अलग करके एक एक करके देखेंगे, ठीक है, विस्तार से। बहुत लंबी क्लास रहेगी वो। इसमें केवल एक syllabus बता देता हूँ कि ये पूछा जाता है थोड़ा विस्तार से। सामान्य अध्ययन पेपर अगर थर्ड की बात करें तो इसमें प्रौद्योगिकी, आर्थिक विकास, जैव विविधता, पर्यावरण सुरक्षा, आपदा प्रबंधन। अब आप देख रहे होंगे यहाँ जैव विविधता, पर्यावरण, आपदा प्रबंधन, ये आपका प्रीलिम्स में भी था। आर्थिक विकास आपका प्रीलिम्स में भी है, प्रौद्योगिकी से भी आपके क्वेश्चंस प्रीलिम्स में भी पूछे जाते हैं, तो आप इसे अच्छे से पढ़ सकते हैं। इसमें आप क्या-क्या देखेंगे, भारतीय अर्थव्यवस्था और योजनाएं, योजना, संसाधनों को जुटाने, प्रगति, विकास और रोजगार से संबंधित मुद्दे रहेंगे। फिर आपका समावेशी विकास, इससे उत्पन्न मुद्दे, सरकारी बजट, फिर आपकी मुख्य फसलें, देश के विभिन्न भागों में फसलों का प्रतिरूप, सिंचाई के विभिन्न प्रकार एवं सिंचाई प्रणाली, कृषि उत्पाद, उत्पाद का भंडारण, परिवहन, विपणन संबंधित मुद्दे और बाधाएं, किसानों की सहायता के लिए ई प्रौद्योगिकी, फिर आपका प्रत्यक्ष एवं अप्रत्यक्ष कृषि सहायता, न्यूनतम समर्थन मूल्य से संबंधित विषय, जन वितरण प्रणाली उद्देश्य, कार्य, सीमाएं सुधार, बफर स्टॉक तथा खाद्य सुरक्षा और संबंधी मुद्दे, प्रौद्योगिकी मिशन, पशुपालन संबंधी अर्थशास्त्र, भारत में खाद्य प्रसंस्करण एवं संबंधित उद्योग, कार्यक्षेत्र या महत्व, स्थान ऊपरी और नीचे नीचे की अपेक्षाएं, आपूर्ति श्रृंखला प्रबंधन, भारत में भूमि सुधार के बारे में भी इसमें शामिल है। उदारीकरण का अर्थव्यवस्था पर क्या प्रभाव पड़ा है उस पर के वो भी टॉपिक शामिल है इसमें। औद्योगिक नीति में परिवर्तन, औद्योगिक विकास पर इनका प्रभाव क्या है उस पर भी बात करेंगे हम लोग आगे विस्तार से, बहुत अच्छे से देखेंगे। बुनियादी ढांचा, ऊर्जा, बंदरगाह, सड़क, विमानपत्तन, रेलवे, निवेश मॉडल, विज्ञान एवं प्रौद्योगिकी विकास एवं अनुप्रयोग और वो रोजमर्रा के जीवन पर इसका प्रभाव क्या है उस पर भी बात करेंगे हम लोग आगे अच्छे से। विज्ञान और प्रौद्योगिकी में भारतीयों की उपलब्धियां, देशज रूप से प्रौद्योगिकी का विकास और नई प्रौद्योगिकी का विकास, सूचना प्रौद्योगिकी, अंतरिक्ष computer, robotics, nano technology, biotechnology और बौद्धिक संपदा अधिकारों से संबंधित विषयों के संबंध में जागरूकता, संरक्षण, पर्यावरण प्रदूषण और संरक्षण पर्यावरण प्रभाव का आकलन, ये सभी शामिल रहेंगे। आपदा और आपदा प्रबंधन से संबंधित टॉपिक भी इसमें शामिल रहेंगे। याद रखिए, अगर आप लोग बड़े मन से तैयारी करते हैं तो आप एक इस तरह से आप इंसान बन जाएंगे कि मुझे नहीं लगता है कि आप ज़िंदगी में असफल रहेंगे। अगर आप सिलेक्शन भी नहीं पाते हैं फिर भी आप सफल ही कहलाएंगे, क्योंकि आपके पास इतना नॉलेज आ जाएगा इससे पढ़कर, इसकी तैयारी के दौरान, कि आप कोई भी काम कर सकते हैं यार।
कभी हार मत मानिए कि आपका सिलेक्शन नहीं हुआ तो आप डिप्रेशन में चले गए या कुछ और उल्टा सीधा कर बैठे, ये मत करिए हमेशा। आपके पास अगर अच्छे से तैयारी करते हैं और सौ परसेंट देते हैं आप, तो मुझे लगता है कि सिलेक्शन हो जाएगा। अगर नहीं होता है तो आपके पास हज़ार ऑप्शन खुल जाते हैं, इसलिए बिल्कुल फ्री होकर दिमाग को तैयारी करिए। विकास और फैलते उग्रवाद के बीच संबंध, आंतरिक सुरक्षा के लिए चुनौती उत्पन्न करने वाले शासन विरोधी तत्वों की भूमिका, जैसे नक्सलवादी हो जाते हैं, इनके बारे में। संचार नेटवर्क के माध्यम से आंतरिक सुरक्षा को चुनौती और आंतरिक सुरक्षा चुनौतियों में चुनौतियों में मीडिया और सामाजिक नेटवर्किंग साइटों की भूमिका, साइबर सुरक्षा की बुनियादी बातें, धन शोधन और इसे रोकना, सीमावर्ती क्षेत्रों में सुरक्षा चुनौतियां, उनके प्रबंधन संबंधी संगठित अपराध और आतंकवाद के बीच संबंध, विभिन्न सुरक्षा बल और संस्थाएं उनके अधिदेश। तो ये आपका तीसरा पेपर है। याद रखिए, एक बात और बोलूँगा, अगर आपके क्वेश्चंस पे और भी क्वेश्चंस हैं तो आप या तो जीमेल पर सेंड कर सकते हैं या फिर आप फेसबुक पेज पर, बस दो ही जगह अगर सेंड करेंगे तो मुझे बेहतर मैं आपका जवाब दे पाऊँगा। ठीक है, तो आप फेसबुक पेज पर अगर कोशिश करें तो मुझे लगता है कि हम एक से दो दिन में चौबीस घंटे से अड़तालीस घंटे के बीच आपके क्वेश्चंस हम तक पहुँच जाएंगे। ठीक है, और उनके जवाब देंगे हम लोग। अभी भी कई क्वेश्चंस आपके बने हुए हैं, तो सोच रहा हूँ कि एक ऐसा ही पूरी क्लास सेपरेट लूँ कि जिसमें आपके क्वेश्चंस हों और मेरे जवाब हों, उसमें कोई syllabus की बात ना इस तरह की नहीं, और जो नॉर्मल क्वेश्चंस हैं उन पर हम लोग बात करेंगे विस्तार से। फिर आप पेपर फाइव है और ये सामान्य अध्ययन फोर पेपर है। ठीक है, इसमें देखेंगे सामान्य अध्ययन पेपर फोर में नीति शास्त्र, सत्यनिष्ठा और अभिरुचि। एक तरह से इसे आप लोग एथिक्स का पेपर कह देते हैं। क्या कह देते हैं? एथिक्स। तो इसमें क्या क्या देखेंगे? नीति शास्त्र, मानवीय मानवीय सह संबंध, मानवीय क्रियाकलापों में नीति शास्त्र का सार तत्व, इसके निर्धारण और परिणाम, नीति शास्त्र के आयाम, निजी और सार्वजनिक संबंधों में नीति शास्त्र, मानवीय मूल्य, महान नेताओं, सुधारकों और प्रशासकों के जीवन और तथा उनके उपदेशों से शिक्षा, मूल्य विकसित करने में परिवार, समाज और शैक्षणिक संस्थाओं की भूमिका देखेंगे। याद रखिए पेपर फोर है जो, मुझे लगता है कि इस तरह से आपको बड़े इंटरेस्टिंग से मतलब अच्छा लगेगा। आपको एक अधिकारी बनाने के लिए पेपर फोर ही महत्वपूर्ण रहता है सबसे अधिक, कि आप में मानवता किस तरह से होनी चाहिए, या या नहीं, ऐसा नहीं होना चाहिए कि आप में भावनाएं बिल्कुल ही ख़त्म हो जाएं। हो सकता है कि आपको कहीं भावनाओं की ज़रूरत पड़ जाए।
कहीं आपको बिना भावनाएं रखते हुए किसी के प्रति निर्णय लेने पड़े, तो इस तरह के आपके मुद्दे रहते हैं। बड़ा इंटरेस्टिंग रहता है, आप लोग पढ़ के देखिए, बढ़िया रहेगा। अभिव्यक्ति, विषय वस्तु, संरचना, प्रकार, प्रकार, विचार, आचरण के परिप्रेक्ष्य में इनका, इसका प्रभाव और संबंध, नैतिक और राजनीतिक अभिव्यक्ति, सामाजिक प्रभाव और धारणा, सिविल सेवा के लिए अभिरुचि तथा बुनियादी मूल्य, सत्यनिष्ठा, निष्पक्षता तथा गैर तरफदारी, वस्तुनिष्ठता, सार्वजनिक सेवा के प्रति समर्पण भाव, कमजोर वर्गों के प्रति सहानुभूति, सहिष्णुता, संवेदन, संवेदना। फिर आपका है भावनात्मक समझ, अवधारणाएं, प्रशासन और शासन व्यवस्था में उनके उपयोग और प्रयोग, भारत तथा विश्व के नैतिक विचारों और दार्शनिकों के योगदान, यानी कि आपको दार्शनिकों के बारे में पढ़ना, पढ़ने का मौका मिलेगा इसमें। फिर लोक प्रशासन में लोक सिविल सेवा मूल्य, नीतिशास्त्र, स्थिति, समस्याएं, सरकारी तथा निजी संस्थाओं में नैतिक चिंताएं, दुविधाएं, नैतिक मार्गदर्शन के स्रोतों के रूप में विधि, नियम, विनियमन तथा अंतरात्मा जवाबदेह और नैतिक शासन व्यवस्था, शासन व्यवस्था में नीतिपरक नैतिक मूल्यों का सुदृढ़ीकरण, अंतर्राष्ट्रीय संबंधों और निधि व्यवस्था में नैतिक मुद्दे, कॉरपोरेट शासन व्यवस्था शामिल है। अगर आप पेपर फोर को पढ़ लेते हैं तो इसमें मैं इतना कह सकता हूँ कि एक बेहतर इंसान बनने की, बनने में आप शामिल कामयाब हो जाएंगे। और आप हकीकत में ज़िंदगी क्या होती है, इंसान क्या होता है, क्या उसका उद्देश्य है जीने का, क्या जन्म का, मुझे लगता है इससे पता चल जाएगा आपको। क्योंकि आपको उन लोगों के, महान लोगों के बारे में बताएगा जो कुछ ना कुछ करके गए हुए हैं। बाकी आप खा रहे हैं और जा रहे हैं फिर मर रहे हैं, इससे कोई फर्क नहीं पड़ता है। आप भी जानते हैं कि पैंतीस, एक सौ पैंतीस, चालीस करोड़ की जनसंख्या करीब होने जा रही है, किसे कौन याद रखता है। तो मुझे नहीं लगता है कि जीवन अगर व्यक्ति को इंसान मिल का जन्म मिला हुआ है तो उसका कुछ उद्देश्य तो होना चाहिए। ऐसा नहीं कि अपना शादी की उम्र गए, एक बस अपना अपना पेट भरते हुए चले गए। तो कुछ उद्देश्य रख के तो भगवान ने जन्म दिया होगा। आज गाय को देखेंगे आप, भैंस को देखिए, किसी भी पशु को देखिए, अपना धर्म निभाता है, लेकिन हम इंसान अधिकतर अपना धर्म नहीं निभाते। गाय को आप खिलाते हैं, कुत्ते को आप घर में पालते हैं, गाय आपके लिए दूध देती है, कुत्ता आपकी सुरक्षा करता है, अपना धर्म तो निभा रहा है, समझ रहे हैं। लेकिन हम अपना धर्म बिल्कुल तरह से भूल चुके हैं। इसमें आप देखेंगे शासन व्यवस्था में ईमानदारी, लोक सेवा की अवधारणा, शासन व्यवस्था और ईमानदारी, दार्शनिक आधार, सरकार में सूचना का आदान प्रदान, पारदर्शिता, सूचना का अधिकार, नीतिपरक आचार संहिता, आचरण आचरण संहिता, नागरिक घोषणा पत्र, कार्य में संस्कृति, सेवा प्रदान करने की गुणवत्ता, लोक निधि का उपयोग, भ्रष्टाचार की चुनौतियाँ, ये सभी आप देखेंगे। याद रखिए, आप देखते हैं कि एक अधिकारी बन रहे हो आप लोग तो आप में इंसानियत तो होना चाहिए। यानी कि ये नहीं कि आप अगर अधिकारी बन चुके हैं तो आप किसी से भी उल्टा सीधा बोलिए। बैंक में आप जाते हैं, कोई गरीब आदमी लाइन में लगा हुआ है तो आप देखते हैं कि मैनेजर या फिर जो भी स्टाफ होता है किस तरह से बुरी तरह से चिल्लाता है। और भी आप देखते हैं पुलिस वालों को देखिए कितनी बुरी तरह से बर्ताव करते हैं। तो आपके लिए यही तो कहा जाता है कि ईमानदारी से अपनी ड्यूटी निभाइए और एक आप में इंसानियत तो होनी चाहिए। आप इतना पढ़ के जा रहे हैं तभी तो आपके लिए इतना पढ़ने के लिए कहा जा रहा है, वरना दसवीं पास करते हैं और आपको नहीं भेज दिया जाता पुलिस वालों की तरह, लीजिए आईएएस बन चुके हैं आप लोग। इतना पढ़ने का उद्देश्य मेन यही है कि आप बेहतर, सबसे बेहतर रहें, क्योंकि आपको कोई थाना नहीं संभालना है, किसी को गाली नहीं देनी है, कोई आपको जिला संभालना है, और हो सकता है कि आपको राजदूत बनाकर कहीं विदेश में भी भेज दिया जाए, या फिर आपको किसी ऐसा मतलब जो भी विभाग हो उसे भी संभालने की जिम्मेदारी दे दी जाए। तो आपके पास उस संभालने की मतलब उतनी एक तरह से आप कहें औकात तो होना चाहिए। आप देखते हैं कि कई लोगों को देखिए, आपकी औकात के हिसाब से सब कुछ होता है। अब आपको मालूम चला कि फॉर्चूनर में बैठा दिया और आपकी औकात नहीं है गाड़ी लाए, तो फिर कहाँ से, मुझे नहीं लगता है कि आप एडजस्ट कर पाएंगे। तो इसीलिए आपको सलाह दी जाती है ये सभी पढ़ने के लिए इतना ना सोचिए आप लोग कि मुझे लगता है कि विद्वान बन जाते होंगे इतना पढ़ते पढ़ते हम लोग बन जाते हैं, क्या विद्वान बन जाते हैं। इतना आपके लिए कोई भी काम, मुझे नहीं लगता है कि कोई काम आपका छूटता है। अगर आपसे कह दिया जाए कि खेती करनी है तो आपके पास इतना नॉलेज आ जाएगा कि आप खेती के लिए खेती के लिए शामिल हो जाएंगे। इसके बाद आप उपयुक्त विषयों पर केस स्टडी भी संबंधी अध्ययन भी करेंगे, यानी कि फैसला लेते रहते हैं कि इस इस तरह में क्या होना चाहिए, आपके पास इस तरह की समस्याएं हैं तो इस तरह से किस तरह से आप इसमें मतलब अपना निर्णय लेंगे। इस तरह से सभी उपयुक्त विषयों पर मतलब ऊपर जो भी आपने देखा है इन्हीं से संबंधित आपके केस स्टडी होंगे, संबंधित हैं। तो याद रखिए आपका ये है आपका mains का syllabus. अब ऑप्शनल बचता है तो उसे हम लोग हिस्ट्री और ज्योग्राफी को एक एक करके विस्तार से पढ़ लेंगे आगे। और याद रखिए प्रीलिम्स के आपके 2011 से लेकर 2019 तक के क्वेश्चंस पेपर सॉल्व कर चुका हूँ। याद रखिए आपको उन्हें एडजस्ट करना है किसी भी तरह से, क्योंकि वो पेपर उस समय लगाए गए थे जब मैंने बहुत ही ज़्यादा मुझे नॉलेज नहीं था और बहुत मतलब ठीक ठाक स्थिति में थे, तो इसलिए आपको ज़्यादा वहाँ विस्तार से नहीं बताया गया है, तो आप उसे एडजस्ट कर लें, ठीक है। क्योंकि आप देखते हैं कि अगर विस्तार से अगर उनके क्वेश्चंस पेपरों के आंसर बताए जाएं तो कम से कम दो से तीन चार घंटे एक क्वेश्चंस पेपर के लिए चाहिए होंगे। कितने? तीन से चार घंटे। लेकिन वहाँ आपके आंसर बता दिए गए हैं कि इस पेपर का ये आंसर है, इसका ये है, थोड़ा विस्तार से भी बता दिया गया जहाँ ज़रूरत पड़ी, तो आप उन्हें एडजस्ट कर सकते हैं। अब हम इसमें क्या करेंगे कि आपका प्रीलिम्स के लिए तो एक टेस्ट सीरीज टेस्ट सीरीज चला देंगे, मॉक टेस्ट, ठीक है। डेली एक आपका पच्चीस से तीस क्वेश्चंस रहेंगे और आपको विस्तार से, बड़े विस्तार से समझाते रहेंगे। उसके बाद प्रीलिम्स आपके पूरे क्वेश्चंस पेपर लगवा दिए गए हैं, लगभग आपका हो गया है यार, वहाँ से आप देख सकते हैं। उसके बाद अगर नहीं है तो आप दृष्टि आईएएस आपकी सॉल्व क्वेश्चंस करके पुस्तक बेचती है, उसकी भी ले सकती है, या फिर अन्य भी आप देख सकते हैं अपने हिसाब से। अब बची है आपकी mains, तो उसमें हम लोग, और याद रखिए आपकी NCERT कवर कर चुका हूँ, तो NCERT पूर्ण कवरेज के नाम से जो प्लेलिस्ट सूची है उसमें सभी डली हुई हैं। संगठन भी आपके कवर हो चुके हैं लगभग लगभग। अब जो बाकी का मटेरियल बचता है उसे हम लोग, अब इन्हें हम लोग एक किताब किसी बेहतर टेक्स्ट बुक को लेकर इन सभी को टॉपिक बाय टॉपिक ख़त्म करने की कोशिश करेंगे कुछ टाइम बाद, ठीक है। मुझे लगता है कि इतना मटेरियल अभी टेलीग्राम पर देख लीजिए, फिर चाहे आपका यहाँ आप जहाँ देख रहे हैं, इतना उपलब्ध करा चुका हूँ कि आपके पास कोई कमी नहीं रहेगी। mppsc हो फिर चाहे यूपीपीसीएस हो, इन्हें आप लोग घर बैठकर आराम से निकाल सकते हैं। जो भी पीडीएफ होती है वो टेलीग्राम पर दे दी जाती है और आपको ये एक रुपया खर्च करने की ज़रूरत नहीं है। अब यूपीपीसीएस के देखिए पूरे दो हज़ार ग्यारह बारह से लेकर दो हज़ार उन्नीस तक के सभी पेपर आपके सॉल्व करवा दिए गए हैं। mppsc का जो अपडेट हुआ है syllabus में उस पर भी हम लोग बात कर चुके हैं, उसमें भी आपके देखेंगे आप क्वेश्चंस पेपर सात से आठ साल के सभी क्वेश्चंस पेपर लगवा दिए गए हैं। उत्तर प्रदेश सामान्य अध्ययन पूरा आपका कवर करवा दिया गया है। और आप देखेंगे कि आप देखेंगे कि एमपी मध्य प्रदेश सामान्य ज्ञान भी पूरा कवर करवा चुका हूँ। हिस्ट्री, भूगोल, संविधान, अर्थव्यवस्था, विज्ञान, सभी आपके मतलब लूसेंट एक आपकी बुक्स आती है, उसी के आधार पर मतलब सभी विषय सम्मिलित किए जाते हैं, उसी के आधार पर एक विस्तार से लूसेंट आपका बहुत शॉर्ट में दिया जाता है, लेकिन मैंने विस्तार से आपके इन सभी सब्जेक्टों को कवर करवा दिया है, ठीक है। मुझे नहीं लगता है कि आपका अगर आप कोई प्रीलिम्स प्रीलिम्स देते हैं या वन डे एग्जाम देते हैं तो उससे आपके क्वेश्चन सभी बन जाएंगे, कोई भी नहीं छूटेगा। अब बचता है सिविल सर्विस की अगर प्रीलिम्स प्रीलिम्स की बात करूं तो इसके लिए आपको NCERT पढ़ना ज़रूरी है, क्योंकि आप देखते हैं कि उसके क्वेश्चंस पेपर अलग तरह से आते हैं क्वेश्चंस। और मेरा यहाँ मतलब जो आपके क्वेश्चंस पेपर लगवाए गए हैं वहाँ मेरा कोई उद्देश्य ज़्यादा नहीं था। मेरा उद्देश्य इतना था कि आपको मालूम तो होना चाहिए कि सात से आठ साल मैं क्वेश्चंस पेपर डाल देता हूँ, तो उन्हें देखकर आपको पता तो होना चाहिए कि इस तरह से क्वेश्चंस पूछे गए हैं अभी तक। इतना ही आपको पता तो हो जाना चाहिए। आंसर तो आप कहीं भी से, मुझे भी पता है कि आप आंसर कहीं से भी ढूंढ लेंगे और एडजस्ट कर लेंगे, लेकिन वहाँ मैंने बताया कि इस तरह से क्वेश्चंस आते हैं कि आपके किस तरह के क्वेश्चंस बनते हैं, कैसे बनते हैं। वन डे एग्जाम और पीसीएस या फिर यूपीपीसीएस, mppsc, इनमें सब में मतलब क्या अलग है उस सब के बारे में आपको पता चल जाएगा। सात से आठ साल के क्वेश्चंस पेपर देखिए, आप बहुत कुछ जान जाएंगे उसमें, ठीक है। और पूरा syllabus आपका टेलीग्राम पर डाल दूंगा, या फिर आप कहीं से भी डाउनलोड करके अपने पास रख लीजिए, प्रिंट आउट निकलवा सकते हैं, ठीक है। मिलते हैं हम लोग क्वेश्चन पेपर फर्स्ट जो निबंध है आपका ऐसे, उस पर हम लोग विस्तार से बात करेंगे, बहुत ज़्यादा ही कुछ, किस तरह से लिखना है, किस तरह से क्या करना है, उस पर भी हम लोग बात करते रहेंगे, ठीक है।